पाइलेट विमाग में उडान बनने के तुरंद बाद यात्रियों का स्वागत कर रहा था आज सुबह हमारे साथ उडान बनने के लिए धन्यवाद आज का मौसम है अचानक पाइलेट चीखना चुरू कर देता है जबकि वो अभी भी स्पीकर पर है ओमाइगोड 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 चल गया चल गया चल गया एक भैंकर ड्रावनी खौफनाक गहरी चुपपिच आजा दी है थोड़ी दिर में वो पाइलेट फिर से यात्रियों से बात करने माइक्रोफोन पर वापिस आ जाता है मैं इस घटना के लिए माफिच आता हूँ मेरी गोद में गरम गरम कॉफी गिर गए थी अगर आपको यकी नहीं हाथा तो आप मेरी पैंट देख लीजी एक यात्री की आवाज कमीने तो यहाँ आकर हमारी पैंट देख एक भूतनी बाल कटवाने गई इनसान के बेश में बाल कटवाने है बाद में आना भिवेश दूम नाई बेहोश ऐसा क्या का भूतनी ने जो नाई बेहोश हो गया मूंडी लखकर जा रही हूँ स्टैब कटिंग कर देना बाद में आकर ले जाऊंगी एक डोक्टर ने नया क्लीनी खोला थोड़ी देर बाद एक आदमी आया डोक्टर ने अपने आपको बिजी शो करने के लिए टेलिफोन का रेसीवर उठाया और अपवेंटमेंट देने के अंदाज में बोलने लगा फिर फोन रखने के बाद डोक्टर आदमी से बोला हाँ, बताईए क्या हुआ टेलिफोन विभाग से आया हूँ बात खतम हो गई तो टेलिफोन को एक्टिव कर दूँ जब तुम्हें गर्मी लगती है तो क्या करते हो? हम कुलर के सामने बैठ जाते हैं फिर भी गर्मी लगे तो क्या करते हो? तो फिर हम कुलर को चालू कर लेते हैं रात में कमरे का लोक खराब हो गया बीवी ने टोर्च ली और मुझे साथ लेकर लोक ठीक करने चले बीवी ने टोर्च मुझे थमाई और खुद लोक ठीक करने में लग गई काफी समय गुजर गया लेकिं लोग खुलने का नाम ही नहीं ले रहा था तब बीवी का पारा साथवे आसमान को छूने लगा फिर उसने टोर्च खुझ पकड़ ली और मुझसे कहा कि तुम कोशिश करो मैंने कोशिश की तो लोग जट से खुल गया बीवी मुझ पर बरस पड़ी और कहने लगी अब पता चला टोर्च कैसे पकड़ते हैं